नमस्कार दोस्तों, आप Crime Tak देख रहे हैं। बात करते हैं एक आईएएस अफसर की जिनका झगड़ा हुआ लिफ्ट में। दरअसल एक महिला से, महिला के पास कुत्ता था। आईएएस अफसर ने कहा कि कुत्ते को बाहर निकाली लिफ्ट से, इस बात पर तू तू मैं मैं हो गई और बात इतनी बढ़ गई कि आरोप है कि पहले आईएएस अफसर ने थप्पड़ मारा महिला के और उसके बाद महिला के पति ने बदसलूकी की आईएएस अफसर और उनकी धर्मपत्नी से। फिलहाल इस सिलसिले में मामला दर्ज तो नहीं हुआ लेकिन जांच की जा रही है क्योंकि ये मामला पुलिस तक पहुंच गया है। जो नोएडा के एसीपी है रजनीश वर्मा, वो इस पूरे मामले की जांच कर रहे हैं।
बिल्कुल।
दरअसल ये मामला हुआ है नोएडा में एक पॉश सोसाइटी में। प्रवेश।
बिल्कुल। चिराग जी आ, मैं बताना चाहूँगा ये केस एक रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर हैं और ये सुबह से वीडियो वायरल हो रहा। आपने हाल फिलहाल में देखा होगा नोएडा में डॉग्स को लेके बहुत ज़्यादा सोसाइटीज़ में लड़ाइयाँ चल रही हैं, झगड़े चल रहे हैं। तो बहुत सारे सोसाइटी हाँ और सोसाइटी ने रूल बनाया है बहुत सारी सोसाइटी ने कि डॉग अगर आ रहा है तो आप उसके फेस पे जो डॉग गार्ड होता है वो लगा के रखो कि वो किसी को काट ना ले।
108 सेक्टर का मामला है ये। काट ना ले।
हाँ अब हर डॉग्स ऐसा ज़रूरी नहीं है कि काट भी ले, लेकिन ये दोनों परिवार बूढ़े थे। हम्म, ये आईएएस रिटायर्ड जो आईएएस ऑफिसर है उनकी पत्नी को शायद घुटने का प्रॉब्लम था और वो वो थोड़ी हार्ट की पेशेंट है ऐसा बताया जा रहा है।
हाँ, हाँ।
तो वो डर के मारे वो बोले कि हम लिफ्ट में इसमें नहीं जा सकते, आपके डॉग को वो लीज नहीं लगी और आप उसको कैसे लेके जा रहे हो बिना माउथ कैप के, तो या तो वो हमको काट लिया तो उसका जिम्मेदार कौन होगा। तो वो बोला नहीं काटता वो, ऐसे आप ऐसे मत बोलिए, हाँ मैं तो इसको बाहर नहीं निकालूंगी। वो बोले या तो हम लोग नहीं जाएंगे या तो आप जाओ बाद में। तो इस बात पे बहस होने लगी। तो इस इतने में से आईएएस ऑफिसर ने मोबाइल निकाला और उस औरत ने भी मोबाइल निकाला, दोनों ने एक दूसरे की वीडियो शूट करना स्टार्ट किया। तो उस औरत को गुस्सा आ गया, उसने उनका मोबाइल छीन लिया। फिर इन्होंने उससे मोबाइल छीना झट्टी करके मोबाइल ले लिया। आईएएस ऑफिसर ने वापस से मोबाइल निकाला, मैं पूरा सीक्वेंस बताया। आईएएस ऑफिसर ने वापस से मोबाइल निकाला, हम वो यूट्यूब पे वीडियो नहीं दिखा सकते क्योंकि गाइडलाइंस की कुछ है। तो फिर वापस से मोबाइल निकाला और वापस से उस औरत का वीडियो बनाने लगे कि वो बोले कि मैं हम पुलिस बुलाते, लेट पुलिस डिसाइड कि पुलिस क्या करती है, क्योंकि एक रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर है तो इतना भी नहीं है। अब इस बात को लेकर वापस से महिला ने मोबाइल छीना और फेंक दिया बहुत, और फिर उसके बाद उन्होंने थप्पड़ मारा, फिर उसने भी उसको मारा, तो रिटेलिएशन फिर दोनों तरफ से हुआ, लेकिन इन्होंने थप्पड़ मारा, लेकिन प्रोवोकेशन थी। चिराग जी, हमेशा हर हर आदमी को ना सीधा खटघरे में नहीं खड़ा कर देना चाहिए।
नहीं, सवाल तो ये उठता है, सवाल तो ये उठता है, ठीक है आईएएस अफसर है, रिटायर्ड आईएएस अफसर है, उनकी सुरक्षा जो है वो आ, उनको अगर ऐसा लग रहा है कि एक डॉग के मुंह में गार्ड होना चाहिए तो इसमें क्या गलत वो सोच रहे हैं?
बिल्कुल गलत नहीं सोच रहे, और बहुत
कुछ गलत नहीं सोच रहे। इसमें आर्गुमेंट की क्या ज़रूरत है?
और आर्गुमेंट की भी नहीं।
इसमें अगर आपने अ, अगर आईएएस अफसर ने अगर महिला को बोल भी दिया कि भाई आप इसको ऐसे करिए, तो इसमें ईगो हर्ट होने वाली तो कोई बात ही नहीं है ना।
देखिए उनके अब डॉग लवर्स के पास भी देखिए, मैं खुद डॉग लवर हूँ तो मैं जानता हूँ, तो यहाँ ईगो बड़ी क्लैशेस हो जाती है। नहीं आप सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है, आप बताओ डॉग्स नहीं रख सकते क्या, डॉग्स का लिफ्ट में नहीं लेके जा सकते? मैं सब मानता हूँ, लेके जा सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन आप उस फाइट को एक मिनट, एक
जब आईएएस जब आईएएस अफसर उनका वीडियो बना रहे थे, जब उनको दिखा कि भाई ये डॉग लेकर जा रही है, वो वीडियो बनाने लगे, तो उन्होंने महिला ने मोबाइल छीन लिया, उसके बाद उन्होंने थप्पड़ मार दिया।
बिल्कुल
तो सीक्वेंस तो यही है ना।
बिल्कुल बिल्कुल गलती तो हाँ सीक्वेंस तो यही है, क्योंकि Twitter पे ऐसा दिखा दिखाया जा रहा था, Twitter पे लोगों ने ऐसे कमेंट किए थे कि सिर्फ उस IAS officer, retired IAS officer की गलती है। बिल्कुल नहीं, सिर्फ उनकी गलती नहीं है, इसमें महिला की भी गलती है, जिसने प्रवोक किया बहुत ज़्यादा प्रवोकिंग था, क्योंकि वो जो स्टांस था, आप मेरा आप, आप मेरा मोबाइल कोई छीन के दिखाए मैं वेट नहीं करूंगा पुलिस या किसी चीज़ का।
हाँ, सही बात है।
ये बात सच बात है कि मेरा मोबाइल कोई छीन छीन रहा है, मेरा मोबाइल कोई फेंक रहा है और मैं वेट करूँगा, रुको मैं पुलिस कॉल करता हूँ, बुलाता हूँ और पुलिस आएगी सबक सिखाएगी, ऐसा तो नहीं होगा। आपका मोबाइल आप कोई इंस्टेंट तुरंत छीन रहा है तो आप भी उस पर रिटेलिएट करोगे, आप भी उस पर अटैक करोगे, कुछ ना कुछ तो होगा, हाथापाई तो हो ही जाएगी। और ये बट कॉमन था, ये हुआ। और फिर उसके बाद लेकिन मुद्दा यही है ना चिराग जी, डॉग लवर्स भी नहीं सुनते और ना लोग सुनते। उस एक मिनट के झगड़े को तुरंत शांत किया जा सकता था, अच्छा भाई तू चले जा पहले, मैं बाद में जाता हूँ। लेकिन यहाँ ईगो क्लैशेस था, भाई मैं पहले जाऊँगा तू बाद में जाएगा, हाँ तू अपने कुत्ते को बाहर निकाल, लिफ्ट से मत लेके जा। तो इस तरह की चीज़ नहीं होती नहीं है।
और उसके बाद ये भी दिख रहा है कि किस तरह से जो आईएएस अफसर के जो रिश्तेदार हैं, मतलब जो जो दूसरी पार्टी यानी जो महिला के जो रिश्तेदार हैं, वो आकर आईएएस अफसर के साथ मारपीट कर रहे हैं, वो साफ दिख रहे हैं, साफ दिख रहे हैं उनके साथ मारपीट कर रहे हैं।
उनके पति उनके पति उनके उनके पति खुद आके मारपीट कर रहे हैं और आईएएस ऑफिसर को मार रहे हैं।
हाँ?
हाँ, अब तक लेकिन इस मामले में दोनों दोनों ने बाद में लिफ्ट से बाहर निकलने के बाद दोनों ने सेटलमेंट कर लिया, किसी ने किसी के खिलाफ एफआईआर नहीं दर्ज कराई।
हम्म, हम्म।
लेकिन ऐसे मामले आप नोएडा में हर हफ्ते, गाज़ियाबाद में, एनसीआर के रीजन में ऐसे मामले बहुत देखा होगा आपने। आपने ऐसे मामले मुंबई में बड़े कम सुने होंगे, क्योंकि वहाँ लोगों लोगों के पास ना इतना समय नहीं है कि ये सब चीज़ों को लेकर लड़ाई करें। अब आपको जाना है आप चले जाओ लिफ्ट में, हाँ आपको, क्योंकि बहुत सारे लोगों का डर
मुझे लगता है कि एक वो पर्टिकुलर मोमेंट होता है जब आप एकदम गुस्से में आ गए, आपकी ईगो हर्ट हो गई, आपको लगा कि भाई मैं ओल्ड एज्ड हूँ तो मेरी सिक्योरिटी पहले है और आप कुत्ता लेकर लिफ्ट में चले हो।
बस नहीं, आधे से ज़्यादा।
भाई मकान तो दोनों ने खरीदा है ना उस सोसाइटी में।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
सवाल तो ये उठता है ना कि भाई लिफ्ट में अगर कुत्ता लेकर कोई जा रहा है तो नेचुरली एक डर तो होगा ना, जो डॉग लवर नहीं है, जिनको एक एनिमल से डरते हैं, वो तो नेचुरली उसका विरोध करेंगे ना कि भाई इसको हटाओ यार, या तो इसको बांधो।
और और आपने आपने आप बिल्कुल बिल्कुल। और जो डरते हैं उनको ज़बरदस्ती आप नहीं कर सकते कि भाई तू मत डर, ऐसा तो नहीं कर सकते।
हाँ, ऐसा तो नहीं कर सकते।
और आपने देखा होगा हाल फिलहाल में बहुत सारे बच्चों की वीडियोस हैं कि बच्चों पर डॉग्स अटैक कर दे रहे हैं। हाँ, और ऐसा भी है कि बहुत बार डॉग्स जाते कुछ नहीं करते, तो ज़रूरी नहीं है, लेकिन सेफ्टी बड़ी इंपॉर्टेंट है। आपको दो मिनट के लिए, जैसे आपने चैन लगाई है, दो मिनट के लिए लगा लिया, अगर आपको भीड़ में लेके जाना है
इसका सबसे अच्छा तरीका ये होता कि जो लेडी थी जिनके पास डॉग था वो आराम से बाहर आ जाती, वो कहती ओके मैं बाहर आ जाती हूँ सर, सॉरी आपको अगर ऐसा लगता है तो आप जाइए, कोई ऐसी आफत, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है।
दो मिनट का बात, हाँ कि देखिए दो हर पाँच, मैंने क्या बोला वो
लेकिन वही है कि उस समय इतना हीटेड आर्गूमेंट हो रहा है, एक दूसरे की वीडियो बनाई जा रही है, फिर एक दूसरे को मार रहा है, फिर दूसरा उसको रिटेलिएट कर रहा है।
बस।
कहने का मतलब है कि एक ऐसा सीन बना दिया और पूरी एकदम इस इसकी चर्चा बहुत वो हो रही है।
अब देखिए अब देखिए अब देखिए इस इसको लेकर डॉग लवर्स का नाम ख़राब हो रहा है। अब असली में रियल में जो डॉग लवर्स हैं, जो स्ट्रीट डॉग्स को खिलाते हैं, अब उनको साथ भी ना सोसाइटी वाले प्रॉब्लम करना शुरू कर दिए। पहले से डॉग लवर्स को पुलिस सपोर्ट नहीं करती थी, क्योंकि एक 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 तरफ पूरी सोसाइटी खड़ी होती थी, एक तरफ अकेला एक डॉग लवर, तो उनके लिए और हर्डल्स आने वाले हैं।
देखिए मुझे जो लगता है ना इस इस पर्टिकुलर चीज़ में, ऑल्दो मैं कोई डॉग लवर नहीं हूँ, लेकिन अगर कोई कुत्ता पाल रहा है तो पाले, कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म हम्म
अल्टीमेटली उससे आपको कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए, या वो काटे नहीं, या आपको कोई तकलीफ नहीं हो, वो अपनी उसकी अपनी फ्रीडम हो, आपकी अपनी फ्रीडम हो, इसमें कोई मुझे लगता है इफ़ एंड बट की बात ही नहीं है।
बस। हम्म। देखिए देखिए अगर आपको कोई स्ट्रीट
अब कई लोगों के घरों में डॉग होते हैं तो आप उनके, ऐसा तो नहीं उनके घरों में नहीं जाते, जाते हैं कई लोग।
हम्म।
हाँ, हो सकता है कई लोग नहीं जाते हो।
और चिराग जी ऐसे ऐसे एग्रेसिव ब्रीड के डॉग्स भी लोग पालने लगे हैं कि जो बहुत सारे देशों में बैन है।
हाँ।
वैसे लोग वैसे डॉग से भी लोग डरते हैं, बहुत सारे लोग नहीं जाना पसंद करते कि भाई अटैक कर दिया तो कौन जिम्मेदारी कौन लेगा।
हाँ, हाँ।
आप अगर उसने काट भी लिया कुछ कर लिया तो बहुत बड़ा केस भी नहीं बनने वाला है, मालिक के ऊपर बनेगा वो भी बहुत छोटा मोटा केस है, वो ईजिली बेल मिलने वाला केस है, तो उसमें भी कुछ नहीं होने वाला है। और किसी ने डॉग को भी मार दिया तो आपको पता है एनिमल क्रुएलिटी को लेकर हमारे देश में कोई स्ट्रिक्ट कानून नहीं है, तो दोनों तरफ ही ऐसी चीज़ें हैं। लेकिन हाँ, अगर एक डॉग लवर थोड़ा सा थोड़ा सा डॉग लवर भी पेशेंस रख ले, थोड़ा सा उस बिल्डिंग के लोग भी पेशेंस रख ले, अच्छा चलो चले जाओ आप, हाँ आप दो मिनट के लिए चले जाओ यार डॉग लवर जो
नहीं, इसका एक दूसरा भी तो एस्पेक्ट है ना, वो ओल्ड एज्ड हैं जो आईएएस अफसर है।
हाँ।
फॉर एग्जांपल अगर जो लेडी थी जिसके पास डॉग था, उसके कोई सास ससुर या कोई ऐसे ओल्ड एज वहां से निकल रहे होते तो नेचुरली वो सेफ्टी प्रिकॉशंस लेती ना।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं खुद लेता, मैं खुद लेता, मैं
हर कोई लेता है, हर कोई लेता है। भाई मुझे भी पसंद नहीं है कि अगर मैं लिफ्ट में जाऊं, एक, एक खतरनाक कुत्ता खड़ा हो तो मुझे भी डर लगेगा ना, मैं भी बोलूंगा यार इसको पकड़ लो यार।
हाँ मतलब ये मतलब ये ये लेकिन चिराग जी मतलब ऐसे नहीं, मतलब ये ये ब्रीड वैसे खतरनाक नहीं थी। हाँ मैं इन इन जनरल बात कर हाँ हाँ वो तो सिर्फ डॉग दिखेगा, उसके लिए तो डॉग दिखेगा।
देखिए वो एक अलग बात है, आप जो, जो नहीं जानता उन डॉग्स के बारे में उसके लिए तो भाई वो तो डॉग दिखेगा ना कि कभी भी डॉग काट ले, मान लीजिए उस उम्र में काट ले तो और भी इश्यूज हो सकते हैं।
हम्म, बिल्कुल।
तो कहने का मतलब पेशेंस रखने की जरूरत।
बस यही है, इसमें एक ही चीज़ है कि आप अपना ईगो मत रखिए। देखिए मेरे सोसाइटी में मैं डॉग फीडिंग करता था, मुझे याद है, तो मैं भी अभी भी मेरे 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 ग्रुप्स हैं जिसमें डॉग्स के लिए इलाज वगैरह सब हम लोग स्ट्रीट डॉग्स की इलाज करते हैं, खुद से, खुद के पैसे से सब कुछ खुद ही करते हैं, नो एनजीओ नथिंग। अब इसमें क्या है कि हम ना सोसाइटीज़ के बाहर ना स्ट्रीट डॉग्स को खाना खिलाते थे। अब मैं ज़बरदस्ती करूँ कि मैं सोसाइटी के गेट पे खिलाऊंगा खाना, मेरे को सुप्रीम कोर्ट से मुझे वो मिली है, परमिशन मिली है, तो वो गलत है।
हम्म। हाँ वही बात है।
मैंने थोड़ा सा दूर, मतलब समझिए ये मेरा गेट है, बस इससे पाँच कदम दूर जाके मैं उन्हें डॉग्स के लिए खाना रखता था, वो उतना दूर जाके खाते थे।
हम्म।
अब मैं इसमें ज़बरदस्ती लड़ाई करूँ कि मैं सोसाइटी में गेट के नीचे ही खिलाऊंगा, मेरे पास राइट्स है, मुझे सुप्रीम कोर्ट ने राइट्स दिया है, मुझे कोर्ट्स ने राइट्स दिया है, तो वो गलत है। कहीं ना कहीं डॉग लवर को भी ये समझना पड़ेगा, जितने भी एक्टिविस्ट हैं सबको समझना पड़ेगा कि हमें सबको मिल के रहना है साथ में। आपने लड़ाई कर लिया ना तो वो जो आदमी कल को डॉग्स को खाना खिलाने वाला है ना, वो और उससे चिढ़ जाएगा, वो पत्थर भी मार सकता है।
सही बात है। चलिए ये वीडियो आपको कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा।
बिल्कुल
इसमें हम कुछ लोगों के कमेंट्स ले रहे हैं जो लास्ट हमने वीडियो बनाई थी उसमें यूज़र सी एस जी वी लिख रहे हैं, योगी जी पर हमने एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने बताया था किस तरह से उत्तर प्रदेश पुलिस जो है वो एनकाउंटर कर रही है, इसको लेकर बहुत सुंदर कार्य पुलिस कर रही है।
एनकाउंटर कर रही है।
ये बोल रहे हैं Sheetal Prasad ji, user C S six V C six I B three Z एक यूज़र I D है।
वो मतलब फेक आईडी यूजर्स हैं।
अब पता नहीं, नहीं फेक तो नहीं कहेंगे कि हो सकता है किसी का हो, लेकिन बड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, उनका भी नाम लेंगे।
हाँ मतलब किसका हो। हाँ
एक at the rate U P S C eight three zero one लिख रहे हैं, अगर संविधान के हिसाब से हम चलेंगे तो फिर अपराध रुकने वाला ही नहीं है। हो सकता है आपका ऐसा विचार हो, है ही आपका।
पंकज पंकज जी लिख रहे हैं।
पंकज जी लिख रहे हैं बहुत अच्छा काम पुलिस को करना चाहिए। सुनील दुबे जी लिख रहे हैं बहुत अच्छा, ऐसे हर राज्य में होना चाहिए।
देखिए मतलब एनकाउंटर को मोस्टली हमारे यूएन
नरेंद्र चौहान जी लिख रहे हैं इसमें ऐसी बातों की चर्चा मत किया करो, एनकाउंटर होने दो, ये आपका व्यू पॉइंट हो सकता है बिल्कुल।
बिल्कुल।
सनसेट चैनल लिख रहे हैं बहुत बढ़िया हुआ एनकाउंटर। इसके अलावा जमुना यादव जी लिख रहे हैं गुड।
गुड।
संजीव शुक्ला जी लिख रहे हैं appreciate police action. Mohan Singh ji लिख रहे हैं hundred percent super action. CM Yogi लिख रहे हैं। शुभा मोझा जी लिख लिख रहे हैं best CM in UP Yogi ji.
best.
इसके अलावा वीरा गुर्जर जी ने लिखा है, नवनाथ कथान जी ने लिखा है, राज वन व्लॉग्स ने लिखा है। इसके अलावा कुछ कॉम्प्लिकेटेड यूज़र आईडीज़ है, मैं पढ़ लेता हूँ। User I X six T X seven V E four Z ने कुछ लिखा है, वीरा गुजर जी ने लिखा है, यू हाँ टेक विद चिंटू जी ने लिखा है, अमरजीत गुप्ता जी ने लिखा है, इलॉजिकल जी ने लिखा है, सचिन गौतम जी ने लिखा है।
ये ऐसा रियल नाम अपना नहीं देते हैं।
इसके अलावा लकी बंसल जी, आर्यन जी, अंकुश मिश्रा जी, डीजे आमरा जी, वीरा गुजर जी, अभिमन्यु कुमार जी, ये तमाम लोग जो है वो लिख रहे हैं। मिलिट्री रॉय जी, कुलदीप सिंह जी, राजेश वर्मा जी ने लिखा है, ब्रह्मपाल सिंह जी ने लिखा है, टेक विद चिंटू जी ने लिखा है। तो आप लोग हमें जो लिखते हैं थैंक यू सो मच. अपने विचार जो कमेंट्स हैं किया करें। हमारी कोशिश रहती है कि मैक्सिमम जो है वो व्यूअर्स का जो कमेंट्स हैं वो लें।
कमेंट्स हम लें।
हालांकि कई बार लिस्ट लंबी होती है तो मैं क्षमा चाहता हूँ जिनके हम नाम नहीं ले सकते, लेकिन वो निराश ना हो, वो भी लिखें, हम उनका अगली बार ज़रूर नाम लेंगे। धन्यवाद दोस्तों।
धन्यवाद।